Hi friends, welcome to Abida's kitchen. आज हम बनाने वाले हैं Chilli Garlic Bites. तो रेसिपी को एंड तक ज़रूर देखिएगा। रेसिपी पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब भी कीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं।
यहाँ पे सबसे पहले मैंने ये एक इंच अदरक का टुकड़ा, हरी मिर्चें और ये कुछ लहसुन की कलियाँ ली हैं। इनको हम पीस के इनकी चटनी बनाएंगे। तो ये लीजिए, हमारी अदरक, लहसुन और मिर्ची की चटनी तैयार है। इसे निकाल लेंगे हम। और यहाँ पे मैंने ये लिया है एक कप चावल का आटा। इसे एक बाउल में डालेंगे और साथ ही में यहाँ पे मैंने ये दो बड़े चम्मच बेसन लिया है, इसे भी डाल देंगे। और हम इसमें अपने अदरक लहसुन का पेस्ट भी डाल देंगे। और यहाँ हम डालेंगे नमक और हाफ टी स्पून काली मिर्च। और ये ये है पिज़्ज़ा सीजलिंग, इसे भी इसमें डाल देंगे। और अगर आपके पास ये ना हो तो आप इसे अवॉइड कर सकते हैं। एक कप दही और इसी कप में हम एक कप पानी लेंगे। और अब हम इसका एक पतला सा घोल बना देंगे। तो सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। तो ये जो हमारा बैटर है ये अभी बहुत थिक है, इसलिए मैंने इसमें पानी थोड़ा और डाला है, आधा कप। और मुझे लगता है इसमें आधा कप पानी हमें और डालना होगा, क्योंकि हमें जो बैटर है वो बहुत ही पतली कंसिस्टेंसी का चाहिए। तो इसे अच्छे से मिक्स करके देखते हैं अभी कि आगे हमें पानी डालना है या नहीं। तो देखिए बैटर हमारा तैयार हो गया है। हमें ये इस कंसिस्टेंसी का बैटर चाहिए। तो ये परफेक्ट है। चलिए इसको डो बनाते हैं इससे हम लोग। तो यहाँ मैंने एक पैन लिया है, इसे गैस पे रखेंगे और जितना भी हमारा बैटर है वो हम इसमें डाल देंगे।
तो अब मैं गैस ऑन कर रही हूँ और इसे हमें मीडियम टू हाई फ्लेम पे चलाते हुए अच्छे से डो कंसिस्टेंसी आने तक पकाना है। तो हम इसे लगातार चलाते रहेंगे क्योंकि अगर हमने इसे छोड़ दिया तो इसमें गुठलियाँ पड़ जाएंगी। तो देखिए जैसा आप देख पा रहे हैं हमारा जो ये बैटर है ये थिक होना शुरू हो गया है, ये देखिए। और बस ऐसे करते करते हमें इसे बिल्कुल डो कंसिस्टेंसी आने तक पकाना होगा। तो ये देखिए डो हमारा बिल्कुल तैयार हो गया है, ये आप देख सकते हैं बिल्कुल इसने छोड़ दिया है पैन को। और अब हम इसको पाँच मिनट के लिए ढक देंगे। अब हम अपने डो को इस बड़े बाउल में निकाल लेंगे और इसे ठंडा होने देंगे। इतना ठंडा कि हम इसे हाथ लगा सकें। अभी ये बहुत गर्म है, हमें हाथ नहीं लगाया जाएगा इसको, क्योंकि हमें इसे नीट करना है थोड़ा सा। तो इसको थोड़ी देर ऐसे ही खुला छोड़ दीजिए, पाँच दस मिनट में ये ठंडा हो जाएगा, उसके बाद हम आगे का प्रोसेस करेंगे। तो लीजिए फ्रेंड, डो हमारा काफ़ी ठंडा हो गया है, इसे मैं छू सकती हूँ। तो यहाँ पे मैं एक बड़े चम्मच के करीब तेल अपने हाथ में लेंगी और इसके बाद हम इसको गूंदेंगे। तो देखिए फ्रेंड, जैसा आप देख पा रहे हैं हमारा डो बिल्कुल तैयार हो गया है। अब हम इसको ढक के साइड में रख देंगे और आगे की प्रिपरेशन करेंगे। तो यहाँ पे मैंने ये सूखा चावल का आटा लिया है, जिसे हम जब अपना लोई बेलेंगे तो उसमें यूज़ करेंगे। और अब हम अपने डो में से करीब दो रोटी के जितने लोई लेंगे और उसे बेलेंगे।
तो यहाँ पे मैंने ये डो ले लिया है और मैं इसे थोड़ा सा स्क्वायर शेप दे रही हूँ ताकि जब हम इसे बेलें तो ये थोड़ा स्क्वायर शेप में ही रहे और बाकी हम एडजस्ट कर लेंगे हाथों से, क्योंकि हमें इसके पीसेस जो निकालने हैं वो भी स्क्वायर शेप में ही निकालने होंगे। आप चाहें तो आप सर्कल बना के फिर उसके स्क्वायर पीसेस काट सकते हैं नाइफ से। और ये देखिए जो साइडों से किनारे जो आपको लग रहा होगा कि ये तो किनारे फट रहे हैं, आप इसकी बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिए। ये देखिए हम इसे हाथों से जब दबाएंगे तो ये किनारे हमारे स्मूथ हो जाएंगे। ये देखिए इस तरह से हम इन्हें सेट कर देंगे। तो ऐसे ही एक तरफ से सेट करने के बाद हम अपनी रोटी को पलट देंगे। ये देखिए, और उसके बाद बस हमें हल्का सा इसको बेलना है ताकि जो हमने साइडों से उसके किनारों को स्मूथ किया है वो भी इवन हो जाए, तो ऊंचा नीचा नहीं रहेगा। ये देखिए ये बिल्कुल बराबर हो गए हैं और अब हम इनके पीसेस काटेंगे। तो ये मैंने ऑयल ले लिया है और इस ऑयल को हमें अपने नाइफ़ पे लगाना है। ये देखिए इस तरह से हम अपने नाइफ़ पे ऑयल लगा लेंगे, जिससे जो हमारा नाइफ़ है जब हम उसके पीस कट करेंगे तो उससे वो चिपकेगा नहीं। ये देखिए बड़ी आसानी से हो जाएगा। और अगर आपको लगे कि वो चिपकने लगा है तो आप एक बार फिर से उसमें ऑयल लगा लीजिए। तो इस तरह से हम अपने सारे पीसेस को कट कर लेंगे। तो ये देखिए ये हमारे पीसेस कट हो गए हैं और अब हम इन्हें अलग से प्लेट में रख देंगे और ऐसे ही हम और भी पीसेस कट कर लेंगे।
तो देखिए, मैंने ये सारे पीसेस कट कर लिए हैं। चलिए अब इन्हें फ्राई करते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक पैन ले लिया है जिसमें हमने तेल गरम कर लिया है और अब हम इसे मीडियम टू हाई फ्लेम पे इन्हें तलना है। तो एक बार में जितने आराम से आ सकें आप उतने ही डालिएगा पीसेस को। और डालने के बाद हमें इन्हें तब तक नहीं छूना है जब तक ये खुद ही फ्राई होके थोड़ा सा तेल के ऊपर नहीं आ जाते। ये देखिए, ये धीरे धीरे ऊपर आने लगे हैं। इन्होंने नीचे से छोड़ दिया है बॉटम। तो अब हम इनको आराम से पलट लेंगे। तो जैसा आप देख पा रहे हैं हमारे ये Chilli Garlic Bites जो हैं ये दोनों तरफ से गोल्डन होने लगे हैं। तो अब हमें थोड़ा सा फ्लेम कम करके इनको क्रिस्पी होने देना है। तो इसे लो फ्लेम पे हम थोड़ी देर के लिए और फ्राई करेंगे।
और इसे आप अपने बच्चों की बर्थडे पार्टी के लिए या फिर किसी फेस्टिवल के लिए या फिर जैसे मेहमान घर में आने वाले हों तो आप इन्हें पहले से भी प्रिपेयर करके रख सकते हैं। आप इन्हें बना लीजिए और फ्रिज में रख लीजिए। और अगर आप इन्हें फ्रीज़र में रखते हैं तो पंद्रह दिन तक ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होते। बस एयर टाइट कंटेनर में इन्हें भर के रख दीजिए और पंद्रह दिन तक इनको जब आपका दिल करे आप फ्राई कीजिए और इनका मज़ा लीजिए। तो लीजिए हमारी Chilli Garlic Bites भी तैयार हो गई हैं, इन्हें निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे मैं इन्हें टिश्यू पेपर पे निकाल रही हूँ, जितना भी एक्स्ट्रा ऑयल होगा जो हमारा वो टिश्यू पेपर ऑब्जर्व कर लेगा। तो इसी तरह से हम बाकी के Chilli Garlic Bites भी तैयार कर लेंगे। ये देखिए। तो लीजिए फ्रेंड्स, हमारे Chilli Garlic Bites बिल्कुल तैयार हैं और आप इन्हें किसी भी चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। मैं आपको दिखाती हूँ अंदर से कितने अच्छे से फ्राई हुए हैं। ये बाहर से बहुत ही क्रिस्पी और अंदर से देखिए बिल्कुल सॉफ्ट और स्पंजी बने हैं। खाने में बहुत ही टेस्टी हैं फ्रेंड्स। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और comment में मुझे बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। मिलते हैं तब तक अगली रेसिपी में।